देश का 80 प्रतिशत यातायात तथा 50 प्रतिशत आवागमन वाहनों पर ही निर्भर है इन वाहनों में प्रचलित रूप से डीजल या पेट्रोल का उप्योग इंधन के रूप में किया जा रहा है भारत में डीजल का उप्योग पेट्रोल की तुलना में लगभग साथ गुना अधिक किया जाता है परिवहन के लिए उप्योग किये जा रहे सारवजने एवं व्यक्तिगत बाहनों के कारण खास कर शेहरों में भारी वायू प्रदूशन की मात्रा बढ़ी है इस खत्रे को जान परियावरण को प्रदूशन मुक्त रखने के लिए और पेट्रोल व डीजल की निर्भरता कम करने के लिए केंद्रिय मंत्रे श्री नितन गटकरी जी ने दोहजार उन्नीस में डीजल मुक्त विदर्भ का नारा दिया पेट्रो केमिकल और कच्चे तेल की आयाक पर लगने वाले लगभग 40,000 करोड रुपे वचाने के लिए इलेक्ट्रिक, सी एंजी और एलेंजी से चलने वाले वाहन भारतिय आटो मुबाइल क्षेत्र का भविश्य होंगे ऐसा उनका द्रिढ विश्वास था गटकरी जी ने अपने डीजल मुक्त विदर्ब के नारे की कतनी को करनी में साबित करते होए विदर्ब खेत्र में इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा दिया सारवजनेक बसों को CNG पर चलने के लिए प्रेरित किया इतना ही नहीं उन्होंने देश का पहला CNG ट्रैक्टर भी लॉंज किया आज के आधुनिक जमाने में CNG का अगला कदम LNG है LNG यानी द्रवित प्राकृतिक गैस एक नया इंधन है जो अत्याधुनिक तक्नीक का नतीजा है ये एक ऐसा प्राकृतिक गैस है जिसे माइनस 162 डिग्री सेंटिग्रेट पर क्रायोजेनिक टेकनोलोजी से द्रविकृत किया जाता है रंग हीन तथा गंध हीन LNG एक परियावरण अनुकूल इंधन है जो बिलकुल भी विशैला या कुरोजिव नहीं है जून 2020 में भारत सरकार ने एक डी रेगुलराइजेशन अधिसूचना के तहट निजी संस्थानों को भी भारी ट्रक एवं अंतर राज्जिय बसों को LNG सेवाएं प्रदान करने का अधिकार दिया LNG योजना के तहट हाइवे किनारे स्टेशन बना कर ट्रकों वब बसों को प्राकृतिक गैस से चलाया जाएगा इस योजना की आपूर्ती के लिए आयुर्वेदिक उत्पाद में कारेरत वैध्यनाद जैसी कंपनी को निवेश के लिए राजी करने का महत्वपूर्ण कार्य श्री गटकरी जी ने किया ये गटकरी जी के भरसक प्रयास वैज्यानिक द्रिश्टिकों तथा देश की उन्नती के प्रती कटी बद्धता का ही फल स्वरूप है जो नाकपूर में देश का पहला LNG आपूर्ती केंद्र यानी स्टेशन का निर्मान हुआ है LNG की प्रकृती ज्यादा ठंडी होती है इसलिए ये लंबे समय तक चलने वाले वाहनों के लिए ज्यादा मुफीद मानी जाती है ये डीजल से 30-40 फीसद सस्ती भी है और एक बार टैंक भरवाने के बाद ट्रक या भारी वाहन 600 से 700 किलोमीटर सफर कर सकते हैं देश में अम पास से ये गैस बहतर मानी जाती है पेट्रोल और डीजल की तुलना में ये कार्बन डायोकसाईड, नािटोजन ऑकसाईड और जैविक गैसें कम उचसरजित करती है पेट्रोल और डीजल गाडियों की तुलना में LNG का खर्च कम होता है इसके अलावा LNG इंधन के इस्तमा करता कम होगी LNG डीजल की तुलना में लगभग 40 प्रतिशत सस्ती है ये वाहन के एंजिन की क्षमता को बढ़ाता है इस नई तक्नीक से रोजगार को बढ़ावा मिलेगा भारत को गैस आधारत अर्थ व्यवस्था में बदलने के दृष्टिकोन को साकार करने में भी मदद मि केंद्रियम मंत्री श्री नितिन गटकरी जी के राष्ट्र के उत्थान के प्रती सजगता अथक प्रयास और भविश्य को आकने वाली विचारधारा का नतीजा है कि आज भारत की पहली LNG सुविधा नाकपूर में परिचालन के लिए तयार है ये सारे देश के लिए विश का वरन पूरक हरित उर्जा के लिए LNG सुविधाओं को बढ़ाएगा नई पीड़ी का ये इंधन देश की उन्नती को बढ़ावा देते हुए नाकपूर के कई ट्रांस्पोर्टरों के चहरे पर समाधान की मुस्कराहट लाएगा ये सुनिश्चित है